हेलो एवरीवन, अगर आप सभी EMRS के TGT PGT के लिए जनरल पेपर की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इससे बेस्ट मटेरियल कुछ नहीं हो सकता। बिल्कुल परफेक्ट मटेरियल है ये। एक बार आप इसके फीचर्स को जान लीजिए, फिर आप देखिए इसमें क्या है, आपको टेन Practise Set मिलेगा बिल्कुल ही, और ऐसा ये फील आएगा आपको जब आप इसे अटेम्प्ट करोगे तो लाइक कि जितना आपका जो एग्जाम्स में जो पेपर होगा बिल्कुल उसके पैटर्न को फॉलो किया गया है। जितने भी Practise Set हैं, आप Practise Set कह लीजिए इसे या फिर आप मॉडल पेपर कह लीजिए, टेन मॉडल पेपर भी है या फिर ten offline test series as it is exam में जैसा आपका ऑनलाइन एग्जाम्स होगा वैसे आपको ऑफलाइन ये टेस्ट सीरीज मिल जाएगा। पैटर्न इस तरह से फॉलो है कि मान लीजिए जो 80 मार्क्स का आपका एग्जाम है टीजीटी पीजीटी के लिए जनरल सेक्शन वन टू थ्री मिलेगा, इसमें टेन टेन का English Hindi, फिर GK and reasoning, math, teaching aptitude, pedagogy, ये सारे ही पोर्शन इजीली कवर्ड है। इसमें दस Practise Set है, इसके साथ आपको टेन उसके साथ सॉल्व्ड जो है प्रीवियस ईयर Solved Paper मिलेंगे। 2010 से 2020 के बीच में जितने भी KVS के एग्जाम्स हुए जिस जिस ईयर्स में, उसके एक एक स्टैंडर्ड सारे ही क्वेश्चंस आपको इसमें दिखने को मिलेंगे। जो Practise Set का कंटेंट है ये दोनों ही मीडियम में है, English और हिंदी दोनों ही मीडियम में है। Practise Set का जो इसका जो कंटेंट है वो टेन आपको पहले सीरीज मिलेगा, ये बिल्कुल जिसमें सिर्फ क्वेश्चंस हैं, आपको आ, ऐसे अटेम्प्ट करना है कि सिर्फ क्वेश्चंस को खुद से अटेम्प्ट करना है। अगर दस क्वेश्चन दस पेपर को आपने पहले ही अटेम्प्ट कर लिया तो एलेवन टाइम अगर हम एग्जाम में जाके उस पेपर को अटेम्प्ट करते हैं तो बहुत ज़्यादा श्योरिटी हो जाता है। ईजिली अटैम्प्ट करके आप वहाँ से सारे क्वेश्चंस को निकल सकते हैं, टाइम हमारा सेव हो सकता है, मार्क्स हमारा हाई स्कोरिंग हो सकता है। ओके, इसके बाद आपको ठीक इसी के सारे टेन Solved Paper मिलेंगे। एक एक क्वेश्चन इसमें जो है वो KVS के प्रीवियस 2010 से 20 के बीच में जितने भी एग्जाम्स हुए, क्योंकि EMRS का फर्स्ट टाइम एग्जाम हो रहा है तो KVS के जितने भी एग्जाम्स हुए दस से बीस के बीच में उसके सारे पेपर ही इसमें, सारे क्वेश्चंस इसमें पिक किया हुआ है। ओके, तो बिल्कुल आपको ये एग्जाम का ही पैटर्न फॉलो किया हुआ है। एक ऐसा मॉडल मान लीजिए जो एज it is आपको एग्जाम का फील देगा। हर एक क्वेश्चन बहुत ही एक स्टैंडर्ड वे में है, एक एक जनरल पेपर के एक एक सिलेबस के टॉपिक को ईजिली इसमें कवर किया हुआ है, मतलब कोई भी टॉपिक मिस नहीं है। बिल्कुल EMRS के पैटर्न को फॉलो करते हुए स्पेशली ये डिजाइन ही इसी वजह से किया गया है, बहुत ही बेनिफिशियल होगा। इसमें जितने भी क्वेश्चंस है, मान लीजिए आप सेट वन में अगर कोई टॉपिक मिसिंग है, वो उस टॉपिक के क्वेश्चंस नहीं है, तो आपको वो सेट टू में दिख जाएगा। एक एक क्वेश्चन के आगे सेपरेटली मैंने ये भी मेंशन किया हुआ है कि किस KVS के कौन से ईयर में ये क्वेश्चंस आया हुआ था, तो कहीं ये सारे ही स्टैंडर्ड क्वेश्चंस है, कहीं से उठा के लाया हुआ नहीं है बिल्कुल। और इसके बाद आपको जब टेन सेट्स मिलेगा। इसके बाद ये सारे ही पोर्शंस आपको Exam Pattern फॉलो करते हुए मिल जाएगा। और इसके बाद जब आप Answer Sheet पे जाओगे, जब दस आप अटेम्प्ट कर लोगे खुद से, उसके बाद जब आप Answer Sheet पे जाओगे नीचे तो एक एक explanation सॉल्व सारे ही क्वेश्चन से एक एक explanation के साथ मिलेगा। पैडागोजी, एनईपी, एक एक चीज़ आपको बिल्कुल मतलब सिलेबस को बहुत ही ध्यान में रखते हुए सिर्फ उसी टॉपिक से कंटेंट आपको इसमें मिलेगा। जनरल पेपर के लिए इससे बेस्ट कुछ भी नहीं हो सकता। एक एक explanation, एक एक टॉपिक, हर एक चीज़ बेस्ट मिलेगा आपको। इसका इस जो आपको ये ई बुक के फॉर्म में मिलेगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं, मैं स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ, आप वहाँ से ले लीजिए। फिफ्टी नाइन रुपीज़ इसका प्राइस है, ये पेड है। तो आप सब, मैं यही चाहती हूँ, ये रीजनेबल प्राइस है, हर एक कोई ईजिली इसे ले सकता है। बहुत कोई आप लोगों ने लिया भी है, आप प्लीज़ एक बार कमेंट करके मुझे बता दीजिए कि फीडबैक कैसा है आप लोगों का, कि आप लोगों को ये एक्चुअल में हेल्पफुल लगा, सही लगा, कंटेंट क्या है वो आप एक बार मुझे कमेंट करके बता दीजिए जिन लोगों ने ले लिया। और अगर आप नहीं लिए हैं तो इसे ले लीजिए, क्योंकि फिफ्टी नाइन रुपीज़ कोई बहुत ज़्यादा नहीं है और बहुत ही वर्थ इट है ये। अगर आप इसे लेके जब प्रैक्टिस करोगे तो ईजिली ये सॉल्व नहीं होगा, एक एक आप ईजिली इसे सॉल्व नहीं कर पाओगे। इसके लिए हज़ारों आपको क्वेश्चंस खुद से पहले सीखने होंगे, बहुत सारे टॉपिक सीखने होंगे, उसके बाद ही इसे अटेम्प्ट कर पाओगे। तो I hope ये कंटेंट, ये मटेरियल आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल हो। आप सब स्टोर से इसे कलेक्ट कर सकते हैं। कोई भी इशू हो तो आप क्वेरी कीजिए मुझे कमेंट में। Okay, thank you.